A Roadside Stand, ये पोएम एक किसान के बारे में है जो सड़क के किनारे अपनी एक दुकान लगाता है और वहीं पे जंगली बेरी, शरबत और भी खाने की चीजें बेचना चाहता है। पर प्रॉब्लम ये होती है, जिस जगह पर अपनी दुकान लगाता है वहाँ से हजारों गाड़ी तो गुजरती हैं पर एक भी रुकती नहीं है कुछ सामान खरीदने के लिए। अगर गाड़ियाँ रुकती भी हैं तो सिर्फ रास्ता पूछने के लिए या यू टर्न लेने के लिए। इस बात से पोएट काफी दुखी होते हैं कि गरीब लोगों की मदद कोई नहीं करना चाहता, उनका सामान कोई नहीं खरीदता। सो, इस पोएम के जरिए पोएट गरीब लोगों की दयनीय कंडीशन को, उनकी स्थिति को दर्शा रहे हैं। अब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पे कवर करेंगे। सो आइए क्वेश्चन आंसर पे आते हैं। सो, दोस्तों A Roadside Stand के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पे आते हैं। Question number first, what do you mean by a roadside stand? Roadside stand से आपका क्या मतलब है? तो इसका आंसर है roadside stand is a small shop at the edge of the road for selling goods eatables to the travellers. कहने का मतलब है Roadside Stand सड़क के किनारे एक छोटी सी दुकान होती है जहां पे चीजें बेची जाती है खाने की, वहां से आसपास गुजर रहे लोगों के लिए। So now question number second, what are the things that were sold in the roadside stand? वो कौन सी चीजें हैं जो सड़क के किनारे बेची जाती हैं? इसका आंसर है वाइल्ड बेरीज यानी जंगली बेर, गोल्डन स्क्वैश यानी सुनहरा शरबत, विथ सिल्वर बॉट्स और चांद की छोटी-छोटी गोलियां were sold on the roadside stand. So ये ऐसी चीजें बेची जाती हैं। सो नाउ क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। What is the open prayer made by the rural folks? यानी गांव के लोगों द्वारा की जाने वाली खुली प्रार्थना क्या है? ओपन प्रेयर कौन सी है? तो इसका आंसर है the rural folks make an open appeal to the people of the city. जो गांववासी हैं, रूरल फॉक्स हैं, वो शहर के लोगों से विनती करते हैं कि they pray that they should stop at the roadside stand buy their products, कि शहर के लोग भी सड़क किनारे स्टॉल पर रुकें, उनका सामान खरीदें, and help them lead a better life, और उन्हें भी अच्छी जिंदगी जीने में मदद करें। They pray that they should not be so selfish, वे प्रार्थना करते हैं कि वे इतने स्वार्थी ना बने। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर पे आने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। ये जो आप क्वेश्चंस देख रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप प्रिपेयर करके जाते हैं तो एग्जाम में आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होने वाला है।
Oh my God!
सो आप क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। Write the reasons for which the cars from the city halt at the roadside stand. कहने का मतलब है किन किन कारणों से जो गाड़ियां हैं वो सड़क के किनारे रुकती हैं। सो इसका आंसर है sometimes the people halt their cars to ask the right way. कई बार जो लोग हैं वो सड़क के किनारे गाड़ियां रोकते हैं रास्ता पूछने के लिए, और to enquire about gallon of gas, कुछ लोग पेट्रोल भरवाने के लिए रोकते हैं गाड़ी। At times they stop to take a U turn, और कुछ लोग यू टर्न लेने के लिए गाड़ी रोकते हैं। सो इसका आंसर था, I hope you got it.
So now question number five पे आते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, what false promises are made to the poor people, यानी गरीब लोगों से कौन कौन से झूठे वादे किए जाते हैं। तो इसका आंसर है the people in power make false promises using media to assure them that they would be soon pulled out of their poverty. So कहने का मतलब है जो लोग सत्ता में होते हैं वो झूठे वादे करते हैं, मीडिया की मदद से वो आश्वासन देते हैं कि उनकी गरीबी जल्दी दूर की जाएगी। They cheat the poor people and force them to sell their land. वे गरीबों को धोखा देते हैं और उन्हें मजबूर करते हैं उनकी जमीन बेचने के लिए। They never fulfil their promises. वे कभी भी अपने वादे पूरे नहीं करते। सो, इसका आंसर था। I hope you got it. ये चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर भी कवर हो चुके हैं। If you have any doubt you can ask me in the comment section. Till then bye. And one more thing, please subscribe the channel if you like the video.